Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, आज का ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ना, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज हम इसमें कुछ पढ़ाई की बातें नहीं करने वाले हैं। आज मैं कुछ ऐसे लाइफ रिलेटेड इंपॉर्टेंट स्किल्स के बारे में बात करने वाला हूं जो आप लोगों के लिए सीखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। एंड मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप ये स्किल्स सही समय रहते अगर सीख लेते हो तो डेफिनेटली आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हो, आप एक मल्टी टैलेंटेड पर्सन बन सकते हो और अपने लाइफ में बहुत ही अच्छे पैसे भी अर्न कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं स्किल्स के बारे में। और जैसा मैंने आपको एक वैकेशन वाले वीडियो में बताया था कि यार हमारा जो स्टूडेंट्स का बेस है वो basically tenth standard and twelfth standard तक का बेस है। ओके, अब ये जो स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स जो है, ठीक है, इनके मोस्टली uh, जो लोगों हैं उनके एग्जाम्स खत्म हो गए और वैकेशंस लग गए। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो वैकेशंस में जस्ट टाइम पास करते हैं, जस्ट uh, घूमने जाते हैं, बहुत सारी एंजॉयमेंट कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको, मैंने एक चीज़ खुद ही बोला है कि आप लोगों को एंजॉय करना हक बनता है, आप लोग जितना हो सके एंजॉय करो, लेकिन साथ ही में साइमल्टेनियसली कुछ आगे की पढ़ाई और साथ में कुछ नए नए स्किल्स को आपको पढ़ना ही पड़ेगा, सीखना ही पड़ेगा। तब आप जो लोग आज के डेट में इतना टैलेंटेड बन के फिर रहे हैं, जो लोग इतना आगे बढ़ते जा रहे हैं ना, उनके साथ हाथ में हाथ डाल के आप आगे कॉन्फिडेंस के साथ चल सकोगे। नहीं तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके पास कुछ स्किल्स नहीं होता है, जस्ट एक डिग्री हो जाएगी आपके पास फ्यूचर में, लेकिन वो उतना ज़्यादा यूजफुल नहीं होगा आगे जाके अगर आपके पास कोई खास स्किल्स नहीं है और आप अपने स्किल्स को पॉलिश अगर नहीं करते हो तो। ठीक है दोस्तों, तो इसीलिए आज एक बड़े भाई होने के नाते मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को स्किल्स के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बता दूं जो कि मुझे कोई नहीं बताया था, लेकिन फिर भी हमने जमाने को देख देख के एंड कुछ यूट्यूब की हेल्प से बहुत सारी चीजें सीख ली है और आपको मैंने बताने की ठानी है। ठीक है, तो ध्यान से देख लेना। तो सबसे पहले learn new skills from here, कहां से सीखना है आपको? At the rate J R talks. जैसा कि आप जानते हो हमारा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है JRTalks। इसमें हमने ये सोच के ये चैनल को शुरू किया था कि हम आपको इनिशियली मोटिवेट करें, क्योंकि हमारा ये मानना था कि हम JR Tutorials जो हमारा मेन चैनल है उसमें आपको पढ़ा तो रहे हैं, lecture by lecture videos upload कर रहे हैं, सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं के लिए, एंड कई सारे और वीडियोस आ रहे हैं, लेकिन साथ में आपको थोड़ी सी इंस्पिरेशन और मोटिवेशन की जरूरत है। That's why मैंने ये चैनल शुरुआत किया था। लेकिन जैसे ये जर्नी शुरुआत हुई JRTalks की, आप जानते होंगे मैं इस पे बहुत ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दे पाता, क्योंकि पूरा टाइम मेरा JR Tutorials के ऊपर ही जाता है। आप जानते हो दिन में तीन तीन चार चार पाँच पाँच वीडियोस हम ला रहे थे। अभी वैकेशन से तो थोड़े कम आ रहे हैं, लेकिन हम कंटिन्यूसली मेहनत कर रहे थे, आपको तो पूरा टाइम नहीं मिल पा रहा था। लेकिन JRTalks हमने सोचा कि आप लोगों को एक चैनल ऐसा दिया जाएगा जिसमें आपको अलग अलग स्किल्स प्रोवाइड की जाएगी। कुछ स्किल्स मेरे पास है, कुछ स्किल्स मेरे कलीग के पास है, कुछ बाकी लोगों के पास है, तो हर एक लोगों को यहाँ पे मैं लेकर आऊंगा और आप लोगों को कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करूंगा। तो इनिशियली कैसा तैयार होगा रोड मैप, ये सभी चीज एक्सप्लेन करूंगा, लेकिन पहले स्किल्स क्या-क्या हो सकते हैं जो आपके लिए बेनिफिशियल है वो मैं बताने जा रहा हूं।
तो JRTalks सबसे पहले तो जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को JRTalks पे जाइए और सब्सक्राइब कीजिए। सर्च करो यूट्यूब पे JRTalks, या फिर हमारे चैनल के सेक्शन के अंदर जाओगे तो हमारा एक सेकंड यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है JRTalks, वो आपको देखने मिल जाएंगे। विजिट करो, वीडियोस देखो जाके, ऐसे सब्सक्राइब मत करो, पहले देखना, अच्छा लगेगा तो ही सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम वहां पे कुछ एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए वहां पे आए हैं आपके लिए, ठीक है। तो अब वैकेशंस का टाइम है, ये टाइम है नए नए स्किल्स को लर्न करने का। तो सबसे पहले study is not enough nowadays, ये मैं क्यों बोल रहा हूं, क्यों लिखा है मैंने ये study is now, uh, not enough nowadays. कुछ इंसिडेंट है मेरे दोस्तों के साथ हुआ है, इवन मेरे साथ भी हुआ है कि जब हम नौकरी ढूंढने के लिए जब जाते हैं, जब हमारे पास एक डिग्री आ जाती है, इवन मेरे पास एक इंजीनियरिंग की डिग्री है, मेरे दोस्तों के पास है, एंड कई सारे मैंने लोगों को देखा है, मेरे कुछ स्टूडेंट्स भी पास आउट होकर अच्छे खासे इंजीनियर बन चुके हैं। मैं एक इंटरव्यू भी लूंगा मेरे स्टूडेंट का जो इंजीनियर बन चुका है आज के डेट में, मैंने उसको इलेवंथ में पढ़ाया था, तो उसका भी एक इंटरव्यू आएगा, JRTalks पे आएगा, लेकिन जल्दी आएगा, टेंशन मत लेना। तो मैंने जब बातें किया उन्होंने, तो उन्होंने एक चीज़ मुझे बोला कि भैया, वो दे, दे कॉल्ड मी भैया, भैया बोलते हैं मुझे वो, तो बोलते भैया कि हम जब, अ, जो हमारा डिग्री है, हमारा जो मार्कशीट्स होते हैं, जब लेके हम जॉब ढूंढने के लिए अब जाते हैं, तो हमसे ये नहीं पूछता कि बेटा आपको कितने मार्क्स मिले। वो देखता है ठीक है आपका रिकॉर्ड अच्छा है, एकेडमिक्स में आपके अच्छे परसेंटेज है, ठीक है चलो मान लिया, लेकिन आपके पास स्किल क्या है कि हम आपको नौकरी देंगे, ठीक है, लेकिन आप ऐसा हमारे लिए क्या काम करोगे, पढ़ाई करोगे वहां पे जाके, याद करके दिखाओगे कितना फास्ट कोई याद करता है तो मैं उसको सैलरी दूं। ऐसा होता है क्या नहीं? जो एग्जाम्स की जिंदगी होती है, जो स्कूल लाइफ कॉलेज लाइफ की जिंदगी होती है, और जो प्रैक्टिकली जो हमारे स्क-, अ, जो कंपनीज में, जो बिजनेस में जो जिंदगी होती है, दे आर टोटली डिफरेंट, जमीन आसमान का फर्क होता है। और ये मैंने भी एक्सपीरियंस किया हुआ है। जो हमने स्कूल और कॉलेजेस में सीखा है उसका 10 से 20% के अलावा कुछ काम नहीं आता हमारे रियल लाइफ में, हमारे प्रैक्टिकल लाइफ में, हमारे, अ, जॉब के लाइफ में या फिर हमारे बिजनेस के लाइफ में। स्किल्स काम आते हैं। दैट्स वाई मैं आपको सिखाता हूं दोस्तों कि हमें पढ़ाई पे फोकस करना है कि एकेडमिक्स हमारा अच्छा है, हमारे कॉन्फिडेंस के लिए अच्छा है, हमें स्कॉलरशिप मिले, मेरिट मिले और बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिले आगे जाने में। दिमाग हमारा कंसेप्चुअल वाइज क्लियर रहे, कंसेप्ट काम आएगा आपको लाइफ में, मार्क्स काम नहीं आएंगे लेकिन कंसेप्ट काम आएगा, ये चीज ध्यान में रखना। लेकिन उसके अलावा जो काम आएगा सबसे इंपॉर्टेंटली वो है स्किल्स, ठीक है। तो इसीलिए study is not enough nowadays, इसके लिए हमें स्किल्स भी चाहिए। और आप बोलोगे सर पूरा स्किल ही सीख लेते हैं, पढ़ाई की क्या जरूरत है, तो ये भी गलत हो जाएगा। अगर आपके पास स्किल है और आपके पास पढ़ाई नहीं है तो आप मजदूर बन के रह जाओगे। जैसे एग्जांपल देता हूं बहुत बेहतरीन का, एक इलेक्ट्रीशियन होता है, एक इलेक्ट्रीशियन होता है जिसको वायरिंग करने बहुत अच्छी तरह आता है, ठीक है, और एक इंजीनियर होता है। तो हमारे घर में जब कुछ भी खराब होता है, जब हमारे घर में कुछ भी खराब होता है तो हम किसको बुलाते हैं? हम इंजीनियर को नहीं बुलाते हैं, हम किसको बुलाते हैं? वायरिंग करने वाले को बुलाते हैं। हम नॉर्मल सा इलेक्ट्रीशियन को बुलाते हैं और उसको ठीक करने, बल्ब खराब हो गया, वो थोड़ा वो पेचकस मार के वो ठीक कर देगा, वायर वायर चिपका देगा, हो गया, उसको 100-200 रुपए देंगे, चला जाएगा। मतलब उसकी कमाई कितनी हो रही है? थोड़ी सी हो रही है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, there are so many other electricians, they can, they are earning very good amount, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं एक नॉर्मल बात कर रहा हूं। अगर आपके पास डिग्री नहीं है, आपके पास सिर्फ प्रैक्टिकल नॉलेज है, स्किल्स है, ठीक है, तो आपके पास सिर्फ स्किल्स है तो आप थोड़ा पैसा कमाओगे, किसी के घर में आके कुछ चीजें रिपेयर करके चले जाओगे। लेकिन अगर आपके पास एक डिग्री है, suppose you are electrical engineer और आपके पास स्किल्स भी है, आपको सब चीज करने भी आता है, तो अब आपको ना कोई छोटा मोटा घर पे लोग नहीं बुलाएंगे, अब आपको बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज बुलाएगी, आपको बड़ी बड़ी कंपनी बुलाएगी कि हमारा पूरा वायरिंग का प्रोजेक्ट आप ले लो, पूरी कंपनी में आपकी वायरिंग होनी चाहिए, हमारा इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, आपका पूरा इसमें इलेक्ट्रिकल काम होना चाहिए। तो आपको बड़े अमाउंट में कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा और बड़े अमाउंट में आप नोट छापोगे। समझ में आ रहा है? तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है और ये कोई आपको बताएगा नहीं, मैं बता रहा हूं, इसके लिए बोल रहा हूं। पढ़ाई और स्किल्स दोनों तो आप साथ में लेके चलोगे ना तो धमाका होगा। सिर्फ पढ़ाई रहेगी तो भी मजेदार नहीं है, सिर्फ स्किल रहेगा तो भी मजेदार, मजेदार नहीं है, दोनों को साथ में लेके चलना है। You have to be multi talented. पढ़ाई से भी मल्टी टैलेंटेड बनना है और स्किल्स के वाइज भी मल्टी टैलेंटेड बनना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट स्किल्स मैं आपको बता दूं, जैसे एक स्किल होता है पब्लिक स्पीकिंग का। There are so many different different peoples who are very good at public speaking. आप हजारों लोग के सामने खड़ा कर दो। जब मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पहली बार मैंने स्कूल में सेमिनार दिया था तो मेरे मुंह से वर्ड नहीं निकल रहा था। आप, आज आप देखो कितने कॉन्फिडेंस के साथ आपके सामने खड़ा हुआ एंड लगभग 2000 से ज्यादा वीडियोस प्रोड्यूस कर चुका हूं, JR Tutorials और JRTalks वगैरह सब मिला के। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो ये एक कॉन्फिडेंस आ गया, मैंने ये स्किल सीख ली कि I can speak very fluently in, in front of like more than 500 to 1000 और 1 लाख पीपल। I can speak, मुझे इतना कॉन्फिडेंस है। आज आपके सामने मैं कैमरा देख के बोल रहा हूं, आज सामने भीड़ भी जमा कर लोगे यहाँ पे तो भी मैं बोल पाऊंगा इसी कॉन्फिडेंस के साथ। तो ये मेरे पास स्किल आ गया है। कैसे आया? बोल बोल के आया, प्रैक्टिस करके आया। तो आपके अंदर भी आ सकता है। अगर आपके अंदर एक वो है कि यस मुझे बोलना चाहिए, मेरे अंदर वो कैपेबिलिटी है कि मैं अपनी बातों से कुछ लोगों को इंप्रेस कर सकता हूं, मैं अपने बातों से कुछ लोगों को सिखा सकता हूं, तो डेफिनेटली आप ये स्किल सीख सकते हो जो कि है पब्लिक स्पीकिंग। इसमें बहुत अच्छा पैसा भी बन सकता है, क्योंकि नॉर्मली स्किल सीखना है पैसे कमाने के लिए ना, तो वो जैसा पैसा भी बन सकता है। आप बड़े-बड़े सेमिनार कंडक्ट करवा सकते हो, आप लोगों को नॉलेज दे सकते हो। विवेक बिंद्रा का आपने नाम सुना होगा, सर्च कर लेना अगर नहीं सुना होगा तो मैं बड़े-बड़े लोग का एग्जाम्पल दूंगा। विवेक बिंद्रा इतने बड़े मोटिवेशनल स्पीकर है यार, संदीप माहेश्वरी इतने बड़े, अ, मोटिवेशनल स्पीकर है, आज उनको देखने के लिए करोड़ों की भीड़ जमा होती है और लोग करोड़ों रुपए खर्च करने के लिए तैयार है कि उनके भाषण सामने लाइव बैठ के सुन सकें। ठीक है, फिर भी वो बिजी है, इतना अवेलेबल नहीं है। तो ये आपके अंदर स्किल होना चाहिए। Editing videos, there are so many other videos जो, अ, जिसमें एडिटिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं जिनको जो अपने, अ, वीडियो को एडिट करने के लिए एडिटर्स हायर करते हैं। अब मैं इतना बड़ा नहीं हुआ हूँ, बेसिकली जो भी हूँ खुद ही कर लेता हूँ, मेरा भाई है मुझे हेल्प करने के लिए। और वही चीज़ मैं आपको बताने वाला था कि हमारा JRTalks जो चैनल है उस पर मैं मेरे भाई को भी खड़ा करूंगा, आपके सामने ऐसे ही खड़ा रहेगा। और मेरे भाई के पास जो जो स्किल्स है ना, एडिटिंग का, एफिलिएट मार्केटिंग का और बहुत सारी चीज़ें हैं, वो सिखाएगा आपको, टेंशन मत लेना। ठीक है रोहन सर, ठीक है रोहन भैया बोलो आप उसको, मेरे से छोटा है रोहन भैया, मैं तो उसको तू से बात करता हूँ क्योंकि मेरा छोटा भाई है वो, लेकिन आप लोग रोहन भैया बोल सकते हो उसको, ठीक है। लेकिन वो आपको बहुत अच्छा अच्छा चीजें सिखाएगा दोस्तों, ट्रस्ट मी, आएगा वीडियो आएगा, we are preparing something else, जरूर आएगा।
ठीक है, तो वीडियो एडिटिंग हो गया। मेकिंग गुड रील्स, अब आप बोलोगे सर रील्स बोल रहे हो बनाने के लिए, there are so many like content creator, they are making reels, लेकिन वो रील्स क्रिंज नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने आपको एक बात बोला क्रिंज वर्ड, कुछ लोग कुछ भी बना देते हैं फेम पाने के लिए, कुछ भी बना लिया, ये कर लिया वो कर लिया। मैं वैसा नहीं, मैं उसके खिलाफ हूँ। अगर आपके पास एक टैलेंट है, आप कुछ नॉलेज प्रोवाइड कर पा रहे हो, आप डांस भी अच्छा कर लेते हो, लेकिन वो प्रॉपर डिसेंट डांस होना चाहिए, कोई गंद वो बोलते हैं ना बेकार नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो वो मैं वर्ड्स यूज नहीं, नहीं करना चाहूंगा यहाँ पे बेसिकली प्लेटफॉर्म पे, लेकिन एक प्रॉपर डिसेंट रील्स अगर आप बनाते हो जिससे आप लोग को इंस्पायर कर सको, लोग आपको देख के अच्छा फील करें, तो वो रील्स बनाओगे तो डेफिनेटली आपकी पॉपुलैरिटी बढ़ेगी और आपको ब्रांड्स मिल सकते हैं, आप पैसा कमा सकते हो। ये स्किल्स आप अप्लाई कर सकते हो। टीचिंग, कुछ लोगों को टीचिंग करना बहुत पसंद है, जैसे मुझे था, <laughs> ठीक है। तो अगर आप टीचिंग में इंटरेस्टेड हो तो टीचिंग स्किल्स अपना सकते हो। कोडिंग, कुछ बच्चों को कोड करना अच्छा लगता है, कोडिंग में बहुत अच्छा नॉलेज है, IT field में जाना चाहते हो आगे तो कोडिंग का स्किल हो गया। कुछ बच्चे को गेम खेलना पसंद है, सिर्फ टाइम पास वाले नहीं कि बैठ के यार एफएफ खेल लिया या फिर जो भी आप खेलते हो खेल लिया, टाइम पास कर लिया, वो नहीं, वाकई में स्किल्स है तो इसको फायदा उठाओ, उसको मोनेटाइज करने की कोशिश करो कि उससे पैसे भी कमाए जा सके। ऐसा कुछ स्किल्स आपको सीखना पड़ेगा। Reading books is one of my favourite skills, जो अलग-अलग किताबें रीड करने से आती है, और रीड करना भी एक आपस में ही एक, एक स्किल है। अगर आप फोकस करते हो बहुत सारे बुक्स पे तो बहुत सारे नॉलेज आपको मिलती है। तो reading books is very good skills. Stock trading all time favourite, मैं बहुत ज्यादा तो नहीं करता हूं, थोड़ा बहुत करता हूं, लेकिन मैं नॉलेज दे सकता हूं। और JRTalks पे मैंने कई सारे वीडियोस ऑलरेडी बनाए हुए, इसमें से मैं आपको बता दूं, ठीक है, एडिटिंग वीडियोस के ऊपर वीडियो, अ, वीडियोस है, यूट्यूब के ऊपर वीडियोस है, कई सारे वीडियोस JRTalks पे हमने बनाए हुए हैं, इसके लिए मैंने मेंशन किया हुआ है यहाँ पे, तो प्लीज जाओ चेकआउट कर लो, जो जो वीडियोस है उसको देखो। लेकिन आने वाले टाइम में बहुत सारे सीरीज नए स्टार्ट हो जाएंगे जिसमें JRTalks पे अलग अलग स्किल्स सिखाया जाएगा और आप लोग के लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है। डिजाइनिंग, अलग अलग फील्ड में डिजाइन होना, कपड़े को डिजाइन करना और या फिर आर्ट्स एंड ड्राइंग होना, ठीक है ना। बहुत सारे लोग, इवन मैं एक यूट्यूबर थी, मैंने उसका नाम मुझे याद नहीं है, वो सिर्फ आर्ट करती थी, लाइक स्केचेस बनाती थी, आज वो इतनी फेमस है और इतने अच्छे खासे पैसे अर्न कर रही है, ठीक है। डांसिंग एंड सिंगिंग, इसमें आपका पैशन है, ये फॉलो कर सकते हो। कुकिंग में है, बहुत सारे कुकिंग चैनल है यूट्यूब के ऊपर, आप देखो कितने बड़े बड़े सेलिब्रिटी बन चुके हैं वो, ठीक है। कुकिंग हो गया। एफिलिएट मार्केटिंग, ये मेरा भाई आपको सिखाएगा एफिलिएट मार्केटिंग होता क्या है। It is just a marketing जिसमें कुछ कमीशन बेस्ड अर्निंग होती है, बहुत अच्छा होता है साइड बाय साइड करने के लिए। तो मैं आपको, अ, ये चीज़ सिखाऊंगा, मेरा भाई सिखाएगा आपको ये चैनल के थ्रू। और वीडियो मेकिंग यूट्यूब पे खासकर, कुछ आपके पास स्किल्स है तो आप वीडियो बना सकते हो, जैसे हम आपके लिए कुछ बना के देते हैं ताकि आप कुछ चीज़ें सीख पाओ। तो ऐसे कई सारी चीज़ें हम लेकर आएंगे आपके लिए JRTalks पे, और ऐसे कई सारे स्किल्स है, इसके अलावा कई सारे स्किल्स है जो आपको अदर अदर, अ, प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, आप वहां से भी देख सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि आप कहीं से भी सीखो, लेकिन सीखो जरूर। हम अपने चैनल पे जितना हो सके कोशिश करके लेके आएंगे, लेकिन जितना हो सके आप लोगों को सीखना है दोस्तों, क्योंकि लाइफ में मल्टी टैलेंटेड होना और मल्टीपल स्किल्स रहना लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद है वो आज पूरा हो जाएगा, कि मैं आपको समझा सकूं कि यस, पढ़ाई भी जरूरी है जो हम आपको JR Tutorials channel के थ्रू करवा रहे हैं, लेकिन स्किल्स भी जरूरी है जो आपको JRTalks channel के थ्रू हम लेकर आएंगे, ठीक है।
तो वादा करो हमारे साथ कि जुड़े रहोगे हमारे JR Talks चैनल पे भी और सब्सक्राइब करोगे आज के आज जाके इस चैनल को, ताकि इसके अंदर जितने भी कंटेंट्स पहले से ही प्रेजेंट है वो आप देख पाओ और जितने आने वाले हैं स्किल्स के रिलेटेड वो भी आप देख पाओ, ठीक है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। तो आज के लिए ये वीडियो इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.